हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई यूटूब चैनल, एक्सेसाइस 4.2 से कुश्चन नमबर 1 करेंगे classify the following curves as open और closed curves ये 5 figures आपको दिखरी होंगी, इनके अंदर आपको ये बताना है कि open curves तो कौन-कौन है और closed curves कौन-कौन है तो curve बता दूँ मैं आपको कि curve ऐसी कोई भी figure होती है जो हम freehand बना देते हैं अब ए फिगर को देखिए, ए फिगर के अंदर ये ऐसे गए, ऐसे गए, ऐसे गए हमें बताना है कि open है या closed है तो देखिए open curve वो होता जिसके अंदर हम enter कर सकते हैं closed curve वो होता है, ऐसी कोई भी figure जिसके अंदर हम enter नहीं कर सकते बस simply वो ही closed curve बोला जाता है तो ये तो यहां से खुला हुआ है, यहां से अंदर गए, यहां से अंदर गए, यह तो open curve हो गया B part देखिए, B के अंदर ये अंदर अंदर का portion है कहीं से भी आप शुरू कर दीजिए, जैसे यहां से गए, ऐसे ऐसे यह line जा रही है ऐसे गए, ऐसे गए, अंदर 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 और यहीं पर यह चिपक गई है line तो इसके अंदर क्या आप घुश सकते हैं, आप line पर focus करना, इस वाले part पर focus मत करना कि यहां से अंदर आ जाएंगे नहीं, जो line ओ से अंदर का region जो cover है यह जो अंदर अंदर का area है, यह वाला part क्या इसके अंदर आप कहीं से enter कर सकते हैं, कोई जगा खाली है, जो अंदर जाए जा सके, नहीं है न, तो यह closed करव है तो यह हुआ open, मैं लिख देता हूँ, वैसे यहां लिखा हुआ है, O for open हो गया, C for closed हो गया C part देखिए, C part ऐसे यहां से pencil से यह बना दिया, यहां पर छोड़ दिया, अब यह बंद तो नहीं हुआ न, यह figure पूरी की पूरी बंद नहीं है Let's suppose यह कोई पार्क ही है, यह पार्क ही हो गई है boundary, यहां तो खाली पड़ा है, तो पार्क के अंदर तो कोई भी घुश जाएगा, तो यह तो open हो गया तो इस तरह का जो होता है curve, इसे हम open curve बोलते हैं D part देखिए, यह line segment से मिलके बना हुआ है curve, एक triangle है, कहीं से भी इसके अंदर आप enter नहीं हो सकते, पूरी इसकी जो boundary है, बिलकुल cover है तो यह closed curve है, इसके बाद E part देखिए, E part में यह quadrilateral बना हुआ है, यहां भी आपको कहीं से भी कोई भी gap नहीं दिखाए दे रहा होगा, यह पूरा का पूरा ही जो इसकी boundary है, यह पूरी cover है, कहीं से अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं है, तो यह भी closed curve ही है इस तरह से आप open और closed curve की पहचान करते हैं, question खत्म, next questions के लिए मिलते हैं next video में, तक तक के लिए good bye